मुझे भी ये प्रोग्राम के पहले 15-20 मिनिट पहले ही पता लगा है कि ऐसे एक प्रकार की मुझे पत्रा आई है पर ये बहुत जादा रिलेट रखता है क्योंकि उन्होंने इस पस्ट लिखा है कि वो एक गवर्मेंट सर्वेंट है और उनको मैंने बदली करके अमराबती भ उनके हेल्थ के लिए बहुत जादा मदद भी की है तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है और ये साफ तोर से कह रहे हैं कि मैं अल्ला से दुआ करूंगा कि आपको कुछ भी ना हो तो अभी ये तो एफायर करने के बाद इंवेस्टिगेशन करने के बाद पता लगेगा कि कि वो मेरे हिच्चिन तक है या वो ही मुझे धमकी दे रहे हैं तो अभी ये तो इंक्वाइरी के बाद पर ये सब चीजें तब होती है जब कोले प्रकरन हमारे अमरावती में होता है जब राइट हमारे हिंदू-मुसलिम के अमरावती में होते हैं और उसके बीच में जब दमकी पत्र आते हैं तो कही ना कहीं वह फीलिंग जरूर है क्योंकि मुझे वाले की प्रकरन अभी बहुत रीसेंटली हुई है तो मुझे लगता है एक मन का दिल का कोना है जो यह कहता है शायद यह सब चीजों से रिलेटेड है पर एक चीज मैं जरूर बताना चाहूंगी ज प्रकाइट है शूर देंगे उस से बंद नहीं होगी मैं लड़ती थी लड़ती हूं लोगों के लिए लोगों के परस्णों के लिए लड़ती रहोंगी उसमें कोई मुझे मुझे भी अभी नहीं पता है और मैंने मेरे लोगों को का है जाके एक F.I.R कराई है हमारे यहां पे CCDV कैमराज लगें घर के आजू-बाजू घर के अंदर घर के एंट्री फेस पे भी तो मैं यहीं चाहती हो कि उसके मैंने मेरे लोगों को भी यह दिये हैं कि आप लोग CCDV फूटेज निकाली है उसके एक एक सेकेंड के फूटेज देखिए कोई बाई हैं देके गया है बाई पोस्ट आया है अगर कोई बाई हैं देके जाता तो उसकी हि लेटर जाते हैं वो जमा करके उनके ड्राउ में यह पड़ा हुआ था तो अभी वही मैंने पता करने लगाया है CTDV फूटेज और FIR भी करने लगा है अमरावती में अमरावती के घर में और आज मुझे मिला है पत्र तो अभी इसके बाद inquiry की मैं डिमांड जरूर करूंग कि इस पर inquiry लगनी चाहिए inquiry लगने के बाद जो भी ऐसा threat लेटर देते हैं उसके ओपर कारवाई होनी चाहिए पर नमनीत राना डरेगी नहीं सर